लगभग महीने भर के इंतजार के बाद पवन सिंह अब वापस इंडिया लौट आए हैं और कल जैसे ही पवन ट्रेन से पटना स्टेशन आधी रात को पहुँचे, वैसे ही उनका पटना स्टेशन पर जबरदस्त और भव्य स्वागत हुआ है। जैसा कि हमने आपको बताया था कि एक महीने पहले पवन सिंह अपनी फिल्मों की शूटिंग के लिए लंदन गए थे और तब से ही पवन सिंह की टीम, पवन सिंह के सपोर्टर इंतजार कर रहे थे कि पवन कब वापस आएँगे और फाइनली कल वो इंतजार की घड़ी खत्म हुई और अब बिहार की धरती पर पैर रख चुके हैं Bhojpuri power star Pawan Singh. Bhojpuri power star Pawan Singh जब पटना स्टेशन पर ट्रेन से उतरे, उस वक्त का नजारा देखने लायक था, क्योंकि पवन सिंह की टीम ने, पवन के समर्थकों ने, उनके साथ रहने वाले लोगों ने पवन के स्वागत की इतनी भव्य शानदार तैयारी कर रखी थी कि पवन जब स्टेशन पर उतरे तो लगा कि कोई नेता उतर रहा हो। पवन जब मुंबई से पटना के लिए ट्रेन में बैठे होंगे तब ये सोचे भी नहीं होंगे कि जब वो रात के ढाई बजे पटना जंक्शन पहुंचेंगे तो इतने भव्य तरीके से उनका स्वागत किया जाएगा। उनके अगल बगल चारों तरफ लोगों की भीड़ होगी और उनके सुरक्षा में कोई चूक ना हो जाए, इस लिहाज से उनके आगे पीछे बिहार की पुलिस भी तैनात होगी। लेकिन पवन लंदन से मुंबई एयरपोर्ट पर पहुँचे, मुंबई से वो ट्रेन के द्वारा कल आधी रात को ढाई बजे पटना जंक्शन पर उतरे हैं और पटना जंक्शन पर उतरने के बाद उनका ऐसा स्वागत होता है जैसे कोई बहुत बड़े नेता या कोई मंत्री स्टेशन पर पहुँचा हो। पवन जैसे ही ट्रेन से नीचे अपना पैर रखते हैं वैसे ही उनको फूल माला से एकदम से लाद दिया जाता है और अगल बगल से उनको लोगों की भीड़ आधी रात को घेर लेती है। और रात के ढाई बजे जब ये सब हुआ तो ये सब देखकर ऐसा लग रहा है कि पवन सिंह की टीम उनको नेता दिखाने के लिए अपनी तरफ से तमाम कोशिश कर रही है। पवन अभी नेता बने भी नहीं है, अभी ये क्लियर भी नहीं हुआ है कि पवन नेता बनेंगे या नहीं। अभी ऐसी चर्चा ही चल रही है कि पवन सिंह हो सकता है चुनाव लड़ने वाले हैं, लेकिन पवन सिंह को अभी से ही नेता वाली इज्जत मिलनी शुरू हो गई है। खैर, आज हम इसी बिंदु पर बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। जिन जिन लोगों को इस बात का इंतजार था कि पावर स्टार पवन सिंह कब तक लंदन से भारत लौटेंगे, उन सबके लिए खुशखबरी है कि पवन सिंह लंदन से अब लौट चुके हैं और न सिर्फ पवन लंदन से भारत लौटे हैं बल्कि वो बिहार की धरती पर भी अपना पैर रख चुके हैं और एक लंबे समय बाद पवन फिर से कमबैक करने वाले हैं। क्योंकि जब से पवन लंदन गए थे तब से पवन के कई सारे प्रोजेक्ट्स होल्ड कर दिए गए थे, क्योंकि पवन भोजपुरी के सबसे बड़े प्रोड्यूसर अभय सिन्हा के प्रोजेक्ट्स के लिए लंदन में थे। इसकी वजह से उनके बाकी, बाकी बचे हुए काम को रोक दिया गया था। उनके आने वाले कई सारे नए प्रोजेक्ट्स, नए गाने को पेंडिंग में रखा गया था क्योंकि पवन यहाँ थे ही नहीं। ऐसे में बहुत बेसब्री से इस बात का इंतजार किया जा रहा था कि पवन कब लंदन से आएँगे और उनके नए नए गाने आखिर कब तक सुनने को मिलेंगे, क्योंकि बहुत लंबे समय से पवन का अच्छा गाना सुनने को नहीं मिला है। ऐसे में दर्शक तरस गए हैं पवन का अच्छा और शानदार उनके मिजाज वाला गाना सुनने के लिए। इसीलिए सब लोग इंतज़ार कर रहा था कि पवन कब तक आएँगे। हालाँकि उनकी टीम की तरफ़ से कहा जा रहा था कि जब पवन लंदन से आएँगे, अपने सारे काम पूरा करके वापस इंडिया आएँगे, तब वो एक बार फिर से अपने गानों को लेकर एक्टिव हो जाएँगे। और पवन अब लंदन से अपनी फ़िल्म की शूटिंग करके वापस भारत आ चुके हैं और एक बार फिर से पवन अपने पुराने वाले अंदाज में कमबैक करने वाले हैं। लेकिन जब पवन लंदन में थे, उस वक्त भारत में ऐसी चर्चा हो रही थी कि पवन भारत आने के बाद सबसे पहले कोलकाता जाएँगे, क्योंकि कोलकाता में आने वाले दो सितंबर को एक अवार्ड शो का आयोजन किया जाएगा, जहाँ बॉलीवुड एक्ट्रेस मौनी रॉय भी नज़र आने वाली हैं, जिन्होंने ना, नागिन सीरियल में काम किया था। उसके बाद ही पवन अपने प्रोजेक्ट्स पर काम करना शुरू करेंगे। इतना ही नहीं, भोजपुरी के बड़े म्यूज़िक कंपोजर गोविंद ओझा ने भी पवन सिंह के लिए पाँच बड़े बड़े नए नए गाने लिख रखे हैं और वो भी इस बात का इंतज़ार कर रहे थे कि पवन के आते ही गानों की रिकॉर्डिंग की जाएगी और राइटर पवन पांडे भी पवन सिंह के लिए कुछ सैड सॉन्ग और कुछ लोकगीत लिख कर रखे हैं ताकि पवन आए तो इन गानों को रिकॉर्ड करके रिलीज़ किया जाएगा। इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि अब पवन अपने उन सारे गानों पर काम करेंगे जिसको वो लंदन जाने की वजह से होल्ड कर रखे थे। और तो और पवन सिंह और सिंगर कल्पना पटवारी का भी गाना बनकर तैयार है, जिसको पवन ने बॉलीवुड एक्ट्रेस आकांक्षा पुरी के साथ फिल्माया है और अब इस गाने को भी रिलीज़ किया जाएगा। यानी एक बार फिर से पवन सिंह अपने पुराने अंदाज में कमबैक करने वाले हैं और अपने नए नए गाने नए नए प्रोजेक्ट से भोजपुरी इंडस्ट्री में एक बार फिर से बवाल मचाने वाले हैं। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही और मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक मुझे इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।